डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, Ch 24, और यह इस क्लास का सबसे अंतिम चैप्टर है। इसके बाद ये पूरा बुक समाप्त हो जाएगा। तो इस चैप्टर का नाम है Punarmushikobhav. इसका नाम अलग-अलग दिया रहता है, जैसे कि चूहिया से फिर चूहिया। मैं इस चैप्टर को आप लोगों को पढ़कर सुनाता हूँ। बहुत समय पहले गंगा नदी के तट पर एक आश्रम में अनेक ऋषि मुनि रहते थे। उनके गुरु बड़े ही विद्वान और सिद्ध पुरुष थे। वे अपनी शक्ति से तरह-तरह के आश्चर्यजनक चमत्कार कर सकते थे। एक दिन की बात है, गुरुजी गंगा में स्नान कर नदी तट पर प्रार्थना कर रहे थे। तभी आकाश में उड़ते हुए बाज के पंजों से छूटकर एक चूहिया उनके हाथों में आ गिरी। वह भूरे रंग की, लंबी लहरदार पूंछ वाली और चमकीली आंखों वाली थी। तपस्वी को चूहिया बहुत अच्छी लगी। उन्होंने अपने मंत्र बल से चूहिया को एक सुंदर कन्या बना दिया। उस कन्या को वे अपने घर ले गए और अपनी पत्नी से बोले, तुम्हें हमेशा एक बच्चे की इच्छा रही है, लो यह हमारी बेटी है, अब इसे प्यार और यत्न से पालो पोसो। बेटी पाकर तपस्वी की पत्नी बहुत प्रसन्न हुई। उसने कहा, मैं इस कन्या को राजकुमारी की तरह पालूंगी। यहाँ पे इस तस्वीर में दिखाया गया है एक छोटी सी बच्ची जो एक चूहिया थी, उसको मंत्र बल से तपस्वी ने एक लड़की बना दिया है। कई वर्ष बाद बच्ची बड़ी हो गई। वह देखने सुनने में सुंदर थी। तपस्वी और उनकी पत्नी ने सोचा कि अब बेटी का ब्याह कर देना चाहिए। तपस्वी ने कहा, हमारी बेटी का वर संसार का सबसे बड़ा आदमी होना चाहिए। मेरे विचार में सूर्य इसके लिए सबसे अच्छा वर रहेगा। उनकी पत्नी को भी यह बात जच गई। तपस्वी ने अपनी सिद्ध शक्ति से सूर्य को बुलाया। सूर्य पृथ्वी पर उतर आया। सूर्य ने पूछा, हे तपस्वी, आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? तपस्वी ने कहा, मैं तुमसे अपनी बेटी का विवाह करना चाहता हूँ। मेरी बेटी गुणवान तथा अत्यंत सुंदर है और तुम्हारी वधू बनने के योग्य है। उस समय तपस्वी की बेटी पिता के पास ही खड़ी थी। वह सूर्य के उत्तर देने से पहले नाक भौहें सिकोड़ कर बोली, मैं इनसे विवाह नहीं करूंगी। इनके शरीर में तो कितनी गर्मी है, मैं तो भस्म हो जाऊंगी। मुझे इनसे भी अच्छा वर चाहिए। यह सुनकर तपस्वी मन ही मन दुखी हो गए। फिर उन्होंने सूर्य से पूछा, क्या इस संसार में आपसे भी बढ़कर कोई है? सूर्य ने कहा, हाँ है, मुझसे बढ़कर बादल है। जब वह मेरे सामने आ जाता है तो मेरा चमकना बंद हो जाता है। इसके बाद तपस्वी ने बादल को बुलाया। तपस्वी की पुकार सुनते ही बादल चटपट पृथ्वी पर उतर आया। हे तपस्वी, आपने मुझे बुलाया? बादल ने आते ही पूछा। लेकिन इससे पहले कि तपस्वी बादल से कुछ कहता, लड़की बीच में ही बोल पड़ी, नहीं नहीं, मैं इस धुंधले काले डरावने बादल से शादी नहीं करूंगी। मुझे इनसे भी बढ़कर पति चाहिए।
तपस्वी ने बादल से पूछा, क्या इस संसार में आपसे भी बढ़कर कोई है? बादल ने कहा, हाँ है, पवन मुझसे बड़ा और ताकतवर है। वह जहाँ चाहे जब चाहे मुझे खदेड़ कर भगा देता है और मैं उसका कुछ भी बिगाड़ नहीं पाता। इस पर सिद्ध तपस्वी ने पवन को बुलाया। बुलाते ही पवन नीचे उतरकर तपस्वी के पास आया। पवन ने पूछा, हे तपस्वी, आपने मुझे क्यों बुलाया? मैं अपनी बेटी का विवाह तुमसे करना चाहता हूँ, तपस्वी ने कहा। लेकिन लड़की जोर से चिल्लाकर बोली, नहीं नहीं, मैं इस चंचल पवन से शादी नहीं करूँगी, यह तो पल भर भी शांत नहीं बैठता। इस पर तपस्वी ने पवन से पूछा, क्या इस संसार में आपसे भी बढ़कर कोई है? पवन ने कहा, हाँ है, पर्वत मुझसे बड़ा है। वह इतना ऊंचा और ताकतवर है कि मैं ना तो उसे हिला सकता हूँ और ना उसे पार कर सकता हूँ। यह सुनकर तपस्वी ने पर्वत को बुलाया। पर्वत भी उसी समय वहाँ आ गया। उसने तपस्वी से पूछा, हे तपस्वी, आपने मुझे क्यों बुलाया? लेकिन पर्वत को देखते ही लड़की पैर पटक कर कहने लगी, नहीं पिताजी नहीं, यह कितना बड़ा, कितना रूखा सूखा और बेढंगा है। मैं इसके साथ शादी नहीं कर सकती, मुझे इससे बढ़कर ज़्यादा अच्छा पति चाहिए। तपस्वी ने पर्वत से पूछा, इस संसार में आपसे भी बढ़कर कोई है? पर्वत ने कहा, हाँ है, मुझसे ताकतवर चूहा है। यह सच है कि मैं बहुत बड़ा, मजबूत और सख्त हूँ, लेकिन चूहा छोटा होने पर भी मुझे खोदकर बिल बना लेता है। तब तपस्वी ने चूहे को आवाज़ लगाई। चूहा तुरंत फुदकता हुआ भागा आया। लड़की चूहे को देखते ही फूली ना समाई। उसने कहा, पिताजी, जिसे मैं चाहती हूँ वह यही है, मैं इन्हीं से शादी करूँगी, इन्हीं के साथ रहूँगी। तपस्वी ने सोच विचार कर अपने मंत्र बल से उस लड़की को फिर से चूहिया बना दिया और चूहे के साथ उसका विवाह कर दिया। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। और सबसे पहले इसमें दिया हुआ है शब्दार्थ, इसमें अधिक शब्दार्थ नहीं दिया हुआ है, इसे पढ़कर आसानी से याद कर सकते हैं। उसके बाद इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर टू। तो इसमें काफ़ी सारा क्वेश्चन दिया हुआ है, लेकिन ज़्यादा इसका बड़ा आंसर नहीं है। इसके आगे सोचो और बतलाओ, इसमें कुछ पूछा गया है, जैसे कि सूर्य में क्या था जिसके वजह से उस लड़की ने उससे विवाह करने से इनकार कर दिया, क्या क्या दोष बतलाया, बादल में इस तरह से दिया गया है। उसके बाद पवन में, पर्वत में क्या क्या दोष बतलाया उस लड़की ने, इसको लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू में बताओ यह किसने किससे कहा, तो इसे आसानी से बनाया जा सकता है। उसके बाद भाषा अध्ययन का क्वेश्चन दिया हुआ है, जहाँ पे विशेषण विशेष छांट कर अलग करने के लिए कहा गया है। तो विशेषण वे शब्द होता है जो संज्ञा या सर्वनाम का विशेषता बतलाता है, और विशेष जो होता है वो संज्ञा ही होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग करो। तो यहाँ पे ये मुहावरे दिए हुए हैं, इसके अर्थ भी लिखना है और इसका वाक्य भी बनाना है।
यहाँ पे एग्जाम्पल देकर बतलाया गया है कि इस सेंटेंस को बदलकर इस तरह से बनाया गया है, उसी तरह से इस जो सेंटेंस दिया हुआ है उसको भी बदलकर उस तरह से बनाना है। और अंत में दिया हुआ है यहाँ पे इन शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखो। पर्यायवाची शब्द लिखना है, जैसे पवन को हम लोग हवा बोलते हैं, समीर बोलते हैं, वायु भी बोल सकते हैं। इस तरह से दो पर्यायवाची लिखना है। तो चलिए इसका आंसर बनाते हैं हम लोग। ये है चैप्टर 24 का क्वेश्चन आंसर। आश्रम में रहने वाले गुरु कैसे थे? आश्रम में रहने वाले गुरु बड़े ही विद्वान और सिद्ध पुरुष थे। एक दिन क्या घटना घटी? एक दिन गुरुजी गंगा में स्नान कर प्रार्थना कर रहे थे, तभी उनके हाथों में बाज के पंजों से छूटकर एक चूहिया गिरी। चूहिया को गुरु ने किस रूप में परिवर्तित कर दिया? चूहिया को गुरुजी ने एक सुंदर कन्या के रूप में परिवर्तित कर दिया। बच्ची बड़ी होने पर तपस्वी और उसकी पत्नी ने क्या सोचा? बच्ची बड़ी होने पर तपस्वी और उसकी पत्नी ने सोचा कि अब बेटी का ब्याह कर देना चाहिए। तपस्वी ने सूर्य को क्यों बुलाया और क्या कहा? तपस्वी ने सूर्य को अपनी पुत्री से विवाह करने के लिए बुलाया और कहा कि मैं तुमसे अपनी बेटी का विवाह करना चाहता हूँ। बेटी ने क्या कहकर सूर्य के साथ विवाह करने से इनकार कर दिया? बेटी ने यह कहकर सूर्य के साथ विवाह करने से इनकार कर दिया कि इनके शरीर में कितनी गर्मी है, मैं तो भस्म हो जाऊंगी। सूर्य के बाद तपस्वी ने और किस किस को बेटी से विवाह करने के लिए बुलाया? सूर्य के बाद तपस्वी ने बादल, पवन, पर्वत और चूहे को विवाह के लिए बुलाया। पर्वत ने अपने से अधिक ताकतवर किसे बताया, क्यों? पर्वत ने अपने से अधिक ताकतवर चूहे को बताया क्योंकि वह उसे खोदकर बिल बना लेता है। तपस्वी की बेटी किसे देखकर फूली न समाई? उसने अपनी क्या इच्छा प्रकट की? तपस्वी की बेटी चूहे को देखकर फूली न समाई, उसने चूहे से विवाह करने की इच्छा प्रकट की। तपस्वी ने अंत में क्या किया? तपस्वी ने अंत में लड़की को चूहिया बनाकर चूहे से विवाह कर दिया। इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हम चाह कर भी किसी का किस्मत नहीं बदल सकते। क्वेश्चन नंबर थ्री, सोचो और बताओ। इसमें यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट दिया गया है। एक नंबर में पूछा गया था कि उस लड़की ने इन सब में क्या-क्या दोष बतलाए। सूर्य में, सूर्य में अत्यधिक गर्मी है, बादल में बादल धुंधला काला और डरावना है, पवन में पवन चंचल है, पल भर भी शांत नहीं बैठता, पर्वत में पर्वत बहुत बड़ा, रूखा सूखा और बेढंगा है। क्वेश्चन नंबर टू, बताओ यह किसने किससे कहा? तो इसका भी डायरेक्ट आंसर दिया गया है, तपस्वी ने अपनी पत्नी से, तपस्वी ने अपनी पत्नी से, सूर्य ने तपस्वी से, लड़की ने तपस्वी से। इसके आगे क्वेश्चन नंबर फोर, जहाँ भाषा अध्ययन का क्वेश्चन दिया गया है, जहाँ पे वाक्य दिया गया है और उसमें क्या विशेषण है और क्या विशेष है उसे पूछा गया है। तो यहाँ पे उसका डायरेक्ट आंसर दिया गया है, क नंबर, ख नंबर, ग नंबर, घ नंबर और अंग नंबर का।
और क्वेश्चन नंबर टू, जहाँ पे मुहावरे दिए हुए हैं उसका अर्थ बताना है और उसका वाक्य भी बनाना है। जैसे कि पंजों से छूटना, चंगुल से निकलना, शेर के पंजों से छूटना आसान नहीं होता, कुछ ना बिगाड़ पाना, अहित ना कर पाना, ईश्वर जिसकी रक्षा करे उसका कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाता, पैर पटकना, खूब कोशिश करना, समय बीत जाने के बाद पैर पटकने से कुछ नहीं होता, फूला ना समाना, बहुत खुश होना, मेले में खोई हुई बच्ची को पाकर माता पिता फूले ना समाये। क्वेश्चन नंबर थ्री, जहाँ पे सेंटेंस को बदल कर लिखने के लिए कहा गया था, तपस्वी की पत्नी बच्चे को पालने लगी, लड़की नाक भौहें सिकोड़ने लगी, सूर्य पृथ्वी पर उतरने लगा, तपस्वी मन ही मन दुखी होने लगे। पवन, यहाँ पे इसका पर्यायवाची शब्द लिखने के लिए कहा गया है। पवन का हवा, समीर, सूर्य, रवि, दिनकर, पर्वत, पहाड़, गिरी, बादल का मेघ, जलद, लड़की का कन्या, बालिका। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है और इसी के साथ यह पूरा बुक भी समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर पाने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग अगले वीडियो में चलते हैं।